तो इस वीडियो में मैं बहुत सारे साइंटिफिक सीक्रेट्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं जो अभी से आपके Energy Levels को बढ़ा देंगे, स्टेमिना को बढ़ा देंगे और घोड़े की तरह हॉर्स पावर हो जाएगी अगर सब कुछ अच्छे से आपने फॉलो किया तो। और पहले ही दिन से आप अपनी ऊर्जा में, आप अपने तेजस में, आप अपने ओजस में, एनर्जी में फर्क महसूस करोगे। और हाँ, अगर वीडियो सुनने के बाद इतनी सी भी एनर्जी बढ़ी हुई लगे तो बताना जरूर, इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का। तो सबसे पहले समझो, अगर आपको अपनी Energy Levels को बूस्ट करना है तो you need to increase the flow of prana in you. अब आप कहोगे हमारे प्राण तो रेगुलरली चल रहे हैं, बिल्कुल चल रहे हैं, लेकिन उसका फ्लो हमने कम कर रखा है। ये कारण हो सकता है कि हमारे Energy Levels डाउन है। और अपने प्राण के प्रवाह को बढ़ाने के लिए हमको तीन एलिमेंट्स के साथ कनेक्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसमें सबसे पहला है एयर, दूसरा है सन और तीसरा है अर्थ। एयर यानी ऑक्सीजन जो हम ब्रीद कर रहे हैं। अब ये खाली ऑक्सीजन नहीं है, बल्कि ये ऑक्सीजन हमारे शरीर के अंदर प्राण का प्रवाह करती है। तो अगर आप अपने Energy Levels को बूस्ट करना चाहते हो तो अपने आप को हाइपर ऑक्सीजनेट करो, अपनी बॉडी और अपने माइंड को हाइपर ऑक्सीजनेटिव एनवायरनमेंट दो। यानी अगर आप नोट करोगे तो हमारी सांसें बहुत ज्यादा छोटी हैं, जो कहीं ना कहीं हमारे डायाफ्रैग्मेटिक ब्रीदिंग को सपोर्ट नहीं कर रही हैं। हमारे लंग्स में, हमारी पूरी बॉडी में उस तरह से वो फैल नहीं रही हैं, क्योंकि यही ऑक्सीजन जो हमारे अंदर जाएगी यही हमारे ब्लड फ्लो को रेगुलेट करेगी। इसी से ही हमारे राइट, वाइट सॉरी इसी से ही हमारे रेड ब्लड सेल्स जो हैं वो प्रभावित होंगे, जो कि हमारी बॉडी में इम्यूनिटी और ऊर्जा का संचार करते हैं। तो अगर आप दिन में पांच मिनट भी अपने आप को एक डीप ब्रीदिंग का एनवायरनमेंट देते हैं तो आप देखोगे कि आपके Energy Levels बिना कुछ किए, कोई आप you know motivation सुन रहे हो नहीं सुन रहे हो तो भी बढ़ने लगेंगे, सिर्फ एक चीज से, अगर आप अपने आप को ज्यादा ऑक्सीजनेटिव एनवायरनमेंट देते हो। सुबह अगर आप प्राणायाम करते हो तो आप पूरे दिन भर अपने आप को Energetic महसूस करोगे। अगर आप कभी भी दिन में पांच मिनट निकालकर बेली ब्रीदिंग, गहरी सांसें अपनी नाभि तक लेते हो, नाभि से बाहर छोड़ते हो, तो आप देखोगे कि आपके दिमाग में भी ऊर्जा बढ़ने लगेगी, नए आइडियाज आने लगेंगे, आपकी मेंटल क्लैरिटी बढ़ेगी, लोगों का स्ट्रेस खत्म हो जाता है हाइपर ऑक्सीजनेटिव एनवायरनमेंट देने से। तो सबसे पहला जो है एयर, दूसरा है अर्थ। आप देखो हमारा कनेक्शन अर्थ से कहीं ना कहीं टूट गया है, और जब हम इस धरती के साथ नंगे पांव या इसके साथ अपने कांटेक्ट में आते हैं तो ये हमारे अंदर एक एनर्जी फ्लो को रेगुलेट करता है। अर्थिंग पर एक बहुत जल्दी बहुत शानदार वीडियो आप करके आपके लिए लेकर के आने वाला हूं, लेकिन अभी के लिए आप ये समझो कि अगर आप ग्राउंड के साथ, धरती के साथ जुड़ जाते हैं तो यहां से बहुत से फ्री रेडिकल्स आपकी बॉडी में खत्म होने लगते हैं, बहुत सी इन्फ्लेमेशंस आपकी बॉडी में खत्म होती हैं जो कहीं ना कहीं आलस, सुस्ती और अनेक अनेक बीमारियों का कारण बन रही हैं। तो कोशिश कीजिए कि दिन में कम से कम दस मिनट नंगे पांव, अगर आपको ऐसी जगह मिल जाए जहां पर मिट्टी हो तो वहां पर चलिए, अगर ऐसी जगह मिल जाए जहां पर कोई पार्क हो, लॉन हो और वहां पर आप लेट सकें, बैठ सकें थोड़ी देर के लिए, तो वो और ज्यादा आपकी बॉडी में प्राण का संचार करेगी। नेक्स्ट, जो सबसे ज्यादा बड़ी गलती लोग करते हैं वो है अपने माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी को पूरा ना करना। और आज जो हमारा खाना पीना है ना, वो ऐसा हो गया है कि चाह करके भी हमारी बॉडी को एक बैलेंस डाइट हम नहीं दे पा रहे हैं।
जिस वजह से जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो हमारी हेल्दी स्टेट को जो मेंटेन करने के लिए चाहिए वो हमें नहीं मिल पाते, जो आलस को खत्म करने के लिए चाहिए वो हमें नहीं मिल पाते। और इसमें हमारी हेल्प कर सकता है एक अच्छा मल्टीविटामिन सप्लीमेंट, जैसे ये फाइटिका का वीटा 365 एक बेहतरीन एडवांस्ड मल्टीविटामिन है जो न सिर्फ हमारी थकान को मिटाता है बल्कि स्ट्रेंथ, स्टेमिना, वाइटैलिटी को बढ़ाता है और हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। क्यों और कैसे? देखो, इसमें आपको डेली नीड के हिसाब से रिक्वायर्ड सभी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, विटामिन्स मिलते हैं। साथ ही इसमें आपको folic acid, zinc, iron, copper ये सब कुछ भी मिलता है। और ना सिर्फ ये बल्कि इसके साथ-साथ कुछ अमेजिंगली बेनिफिशियल चीजें मिलती हैं, जैसे ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट, अश्वगंधा है इसमें, बायोटिन है, जिनसेंग एक्सट्रैक्ट है इसमें। जो जिनसेंग एक्सट्रैक्ट होता है ना, वो आपकी मेंटल अलर्टनेस और कंसंट्रेशन को बढ़ाता है और आपकी दिन भर की थकान के साथ-साथ स्ट्रेस को भी खत्म करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। और अश्वगंधा जो है वो मसल स्ट्रेंथ को इंप्रूव करता है और इसकी जो एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टीज हैं वो दिन भर आपको एक्टिव रहने में हेल्प करती है। इसमें प्रोबायोटिक्स हैं जो आपके डाइजेशन को बेटर करते हैं और साथ ही गट को हेल्दी रखते हैं और इम्यूनिटी को भी बूस्ट करते हैं। तो फाइटिका का वीटा 365 जो कि है आपके लिए अल्टीमेट डेली एनर्जी बूस्टर, इसके सभी लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जरूर चेक कीजिएगा। नेक्स्ट, अपने आप को रिजुविनेट करने के लिए, एनर्जी से भरने के लिए एक ऐसा पावरफुल तरीका है जिसको योग और आयुर्वेद अभ्यंगा कहता है, लेकिन हम इसको सिंपल टर्म्स में बॉडी मसाज करके समझ सकते हैं। अगर आप वीक में सिर्फ एक बार अपनी फुल बॉडी को मसाज दें तो आप देखेंगे कि आपके पूरे प्राण रेगुलेट हो जाते हैं। आपकी बॉडी की जो आउटर लेयर है ये भी आपके साथ-साथ ब्रीथ कर रही है, इसको भी स्टिमुलेट होने की जरूरत है। और आयुर्वेद में तो कहा गया कि अभ्यंगा यानी बॉडी मसाज अगर आप रेगुलरली लेते हैं तो ये आपके स्ट्रेस को खत्म करती है, आपके ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करती है, आपकी स्किन की हेल्थ को बेटर करती है, आपके मसल्स में जो स्टिफनेस हो जाती है उसको रिड्यूस करती है। और अगर हम अपने आप को एक अच्छा मसाज देते हैं तो ये जो फिजिकल प्रेशर जो होते हैं, हमारे लिम्फेटिक वेसल्स जो होते हैं उनको रिलैक्स करते हैं और लिम्फेटिक फ्लो को बढ़ाते हैं। और यही लिम्फेटिक सिस्टम है जो हमारी बॉडी से वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालने का भी काम करता है, जिससे हमारे सेल्स तक भी प्रॉपर ऑक्सीजन की सप्लाई पहुंच पाती है और अमेजिंग बेनिफिट्स मिलते हैं। आपका विजन इससे इंप्रूव होता है, आपकी एनर्जी और अलर्टनेस आपको बढ़ती है, इससे फिजिकल स्ट्रेंथ लोगों की बढ़ने लग जाती है। जो एजिंग है ना, जो लोग जल्दी एज्ड हो रहे हैं, बूढ़े हो रहे हैं, उनकी एजिंग में बहुत जल्दी फर्क देखने को मिलता है। तो सिर्फ हफ्ते में एक बार भी, अगर आप एक बार नहीं कर सकते तो महीने में एक बार जरूर कीजिए, लेकिन बॉडी मसाज को अपने रूटीन का, अपनी लाइफ का एक पार्ट जरूर बनाइए। और इसकी भी पावर को, बॉडी मसाज की पावर को आप 10 गुना बढ़ा सकते हो अगर आप इसके लिए तिल का तेल यूज कर लेते हो। तो ये तिल के तेल की मसाज आपके पूरे बॉडी को रिजुविनेट कर देती है, आपकी बोन्स को स्ट्रेंथ देती है। और अगर ये पॉसिबल ना हो पूरी बॉडी पर मसाज कर पाना, तो कोशिश कीजिए कि आप अपने हाथों पर और अपनी टांगों पर वीक में एक बार एटलीस्ट नहाने से कुछ देर पहले आप इस मसाज को अच्छे से कीजिए। उसके बाद एक अच्छा सा you know स्नान कीजिए, बेदिंग कीजिए और आप देखेंगे अमेजिंगली एनर्जी लेवल्स आपके बढ़ जाएंगे।
नेक्स्ट, वॉकिंग को अपनी डेली रूटीन का पार्ट जरूर बनाइए। और अगर आप सुस्ती, थकान या आलस से भरे रहते हैं तो अभी आप नोट करेंगे कि आपकी डेली रूटीन से वॉक करना गायब हो चुका है। वॉक कीजिए। ऐसा बहुत सी साइंटिफिक स्टडीज हुई जो ये बताती हैं कि walking is the best exercise. और अगर आप दिन में 15 या 20 मिनट भी निकालते हैं सिर्फ वॉक करने के लिए तो आप देखेंगे ये आपके पूरे मैस्कुलोस्केलेटन सिस्टम को एनर्जेटिकली अटेंटिव बना देता है। आप देखेंगे ये आपके दिमाग में भी ऊर्जा भर देता है। तो सिर्फ 15 से 20 मिनट की ब्रिस्क वॉकिंग भी आपके बॉडी और माइंड को एनर्जेटिकली हाई कर सकती है और आपकी बॉडी के स्टेमिना और मेंटल स्ट्रेंथ को भी इंक्रीज करती है। नेक्स्ट, और इसको बहुत ध्यान से सुनना क्योंकि बहुत ज्यादा लोग ये गलती करते हैं। वो कह रहे हैं कि जी मैं दिन में खाता पीता सब पूरा हूं लेकिन उसके बावजूद भी मेरे एनर्जी लेवल्स डाउन रहते हैं। तो कभी आपने ये नोट किया है कि जब भी आप थोड़ा ज्यादा खाना खा लेते हैं तो सुस्ती सी आती है, नींद आती है? उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि वो जो खाना हमने लिया है वो कभी थोड़ी टाइम के बाद जाकर हमारी बॉडी में एनर्जी बनाएगा, लेकिन अभी तो वो हमारी बॉडी से एनर्जी ले रहा है। क्योंकि जितना ज्यादा हमने खाना खाया है उतनी ज्यादा हमारी पाचन शक्ति, हमारा डाइजेशन, हमारा मेटाबॉलिज्म, पूरी बॉडी की एनर्जी उस खाने को पचाने में लग गई है अभी। और जितना ज्यादा उसमें फैट्स होंगे, जितना ज्यादा उसमें कार्ब्स होंगे, जितना उसमें तेल मसाले होंगे, उतना ज्यादा हमारी बॉडी को काम करना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली वो एनर्जी पूरी बॉडी की जो हमें चाहिए थी, होम्योस्टेसिस की स्टेट को चाहिए थी, हमें एनर्जी देने के लिए चाहिए थी, हमें हीलिंग के लिए चाहिए थी, वो सब खाने में जा रही है। और आपने नोट किया होगा कि जब भी कोई इंसान बीमार होता है तो डॉक्टर बोलते हैं इसको हल्का खिलाओ, खिचड़ी खिलाओ, दलिया खिलाओ। क्यों खिलाओ भैया? क्योंकि हमारी बॉडी ही हमको खुद को हील कर सके, रिपेयर कर सके। और वो एनर्जी बॉडी को कब मिलेगी? जब वो डाइजेशन में कम जाएगी। और यकीन मानो हमारी बॉडी की सबसे ज्यादा एनर्जी, आपको लग सकता है पता नहीं कहां लग रही है, लेकिन सबसे ज्यादा एनर्जी दिन भर डाइजेशन में लगती जा रही है, खाने को पचाने में। अभी पिछला पचा नहीं था, हमने ऊपर से और डाल दिया, और, और भी कैसा डाला, हार्टी मील डाली, यानी हैवी खाना डाला। Doctor B M Hegde hearty meal किसको बोलते हैं? जब हम इतना ज्यादा खाना खा लेते हैं कि हमारी डेली की अगर 1400 कैलोरी की रिक्वायरमेंट है तो एक बार में ही हमने 1000 कैलोरी खा ली। आपने 4 ब्रेड पकौड़े खाए, अगर, अगर आपने 3 समोसे खाए, चाय पी ली, तो आप समझो कि आपकी पूरे दिन की कैलोरीज पूरी हो गई। कैलोरीज पूरी हुई, प्रोटीन पूरा नहीं हुआ, आयरन पूरा नहीं हुआ, जिंक पूरा नहीं हुआ, कार्ब्स आपको ज्यादा मिल सकते हैं, फैट ज्यादा मिल सकता है, लेकिन बॉडी को न्यूट्रिएंट्स तो मिले ही नहीं। तो इसलिए लाइटर मील्स लीजिए, अपनी बॉडी की जितनी कैलोरी रिक्वायरमेंट है उसको पूरे दिन में बराबर बराबर बांटिए। और अगर आपको भारी हार्टी मील, तला मला, मसालेदार या बाहर का खाना ही है तो कोशिश कीजिए कि दिन में एक बार उस समय खाइए जिसके बाद आपकी बॉडी को इतना समय मिल सके कि वो उसको आराम से पचा सके और आप कोई फिजिकल एक्टिविटी भी करें। लेकिन कोशिश कीजिए कि हार्टी मील को आप अवॉइड करें, यानी भारी खाने को अवॉइड करो, आपके एनर्जी लेवल्स बूस्ट करने लगेंगे एकदम से। और रात को तो बिल्कुल ही हार्टी मील को अवॉइड करो, क्योंकि ये आपकी पूरी एनर्जी को रात को सक कर लेता है, क्योंकि बॉडी का एनर्जी वो जो मेटाबॉलिज्म का सिस्टम है वो डल पड़ चुका होता है, वो जो डाइजेशन है वो प्रॉपर से नहीं हो पा रहा होता और अगले दिन भी पूरा दिन सुस्ती रहती है अगर रात को भारी खा लिया तो। इसलिए पूरे दिन भर लाइटर मील लीजिए, हार्टी मील मत लीजिए। ये सिर्फ आलस ही नहीं दे रहा बल्कि दिल पर भी एक बहुत नेगेटिव इंपैक्ट डाल रहा है। और कोशिश कीजिए कि रात को लाइटर मील या फिर टाइम से मील लीजिए ताकि ये आपके Energy Levels को बढ़ा सके और आपकी बॉडी की एनर्जी जो आपको चाहिए, आपकी हीलिंग के लिए चाहिए, वो आपको उपलब्ध हो, ना कि वो सारा दिन डाइजेशन का ही काम करती रहे। और अगले पॉइंट को समझना इतना ज्यादा जरूरी है क्योंकि आपके लिए रामबाण हो सकता है, ये है हमारा डाइजेशन। अब आपने कभी गन्ने की मशीन में से गन्ना निकलता हुआ देखा है? आपने देखा होगा कि वो उस गन्ने को 3 बार 4 बार तोड़ मरोड़ के पता नहीं कितनी बार उसको जो है उस मशीन में डालता है ताकि उससे पूरा जूस लिया जा सके। लेकिन वहीं अगर आपने एक गन्ने को एक बार उस मशीन में से निकाला और 10 गन्ने भी डाल दिए तो भी उतना रस नहीं निकलेगा जितना एक बार उस पूरे अच्छे से तोड़ मरोड़ के उस गन्ने को डालने से आपको रस निकल जाएगा। यही हमारी बॉडी के साथ हो रहा है। कई लोग बोल रहे हैं मैं ज्यादा खा रहा हूं, इतना खा रहा हूं। हम अगर डाइजेशन प्रॉपर नहीं होगा तो हमारी बॉडी पूरी तरह से उससे जो न्यूट्रिएंट्स हैं जो बॉडी को एनर्जी के लिए चाहिए उसको नहीं एब्जॉर्ब कर पा रही है। और अगर हमारा डाइजेशन अच्छा है तो आप देखेंगे कि अगर आपने ज्यादा खाना भी खाया तो भी बॉडी को थोड़े टाइम के बाद भूख लगने लगती है, आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ गया इसका मतलब। तो अपने डाइजेशन पर फोकस करना है, अपने पेट से संबंधित जितनी चीजें हैं उनका ध्यान रखना है, जो कि लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ बहुत डिटेल में शेयर की थी। और उम्मीद भी करता हूं कि आप इन सब चीजों को फॉलो कर रहे होंगे। अगर नहीं कर रहे तो इस वीडियो के बाद जरूर इस वीडियो को देखिएगा ताकि ये आपके Energy Levels को बढ़ा सके, आपके डाइजेशन को, आपके मेटाबॉलिज्म को सही से रख सके। सैकड़ों हजारों लाखों लोग इन चीजों से बेनिफिट ले रहे हैं, आप भी जरूर लीजिए। और हाँ, बहुत से लोगों को ये लगता है कि हमें खाने से एनर्जी मिलती है। नहीं, हमें एनर्जी मिलती है उस खाने को पचाने से। वो खाने से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब होंगे तो एनर्जी मिलेगी, लेकिन अगर वो सड़ेगा, लेकिन अगर वो हम हमारी पूरी बॉडी का मेटाबॉलिज्म सही नहीं है और उससे वो गन्ने की मशीन की तरह पूरा जूस नहीं निकल पाएगा तो हमको कितना भी खा लें एनर्जी नहीं मिलेगी, न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेंगे। इसलिए अपने डाइजेशन पर ध्यान दीजिए, अपने मेटाबॉलिज्म पर ध्यान दीजिए। न सिर्फ एनर्जी बल्कि बॉडी की 90% व्याधियां, 95% दिक्कतें अभी से कम हो जाएंगी पहले दिन से ही, अगर आपने इन सब चीजों को रूटीन में अपनी जिंदगी का एक पार्ट बना लिया तो। नेक्स्ट, एनर्जी का एक बड़ा पावरफुल सोर्स आपको बताता हूं जी, ये होता है मुनक्का। आपको क्या करना है कि रोज रात को 5 मुनक्के आधे ग्लास पानी में आपको भिगो देने हैं, इनको भिगा रहने देना है। अगले दिन सुबह आप वो पानी को पी लो, मुनक्के चबा के खा लो, आप देखोगे कि ये घोड़े की तरह हो जाओगे। वो लोग जो एक्सरसाइज करते हैं उनके लिए तो ये वरदान जैसा हो जाता है, इतनी एनर्जी को बढ़ा देता है। तो कोशिश कीजिए कि इसको रात को भिगो करके लेने की प्रक्रिया को कम से कम महीने में 5 या 6 दिन जरूर कीजिए। आप चाहें तो ज्यादा भी ले सकते हैं, लेकिन कम से कम 5-6 दिन के लिए एवरी मंथ इसको फॉलो कीजिए, Energy Levels बूस्ट होने लगेंगे। और लास्ट में सबसे जरूरी और सबसे अहम पॉइंट मैंने रखा है, तो अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये आपको अमेजिंगली बेनिफिट देने वाला है ये पॉइंट, जो कि है कि आपकी सबसे ज्यादा एनर्जी को ड्रेन करने का काम करता है आपका माइंड।
अगर हमारे माइंड में कहीं पर भी कोई स्ट्रेस है, चिंता है, तनाव है, तो ये हमारे एनर्जी को बिल्कुल सक कर लेता है, खा जाता है। और आप देखेंगे कि अगर किसी के दिमाग में एनर्जी भरी हुई है ना, अगर दिमाग में खुशी है, हैप्पीनेस का माहौल है, तो रोटी छह घंटे नहीं भी मिलेगी तो भी वो इंसान जो है Energetic फील करेगा। और कभी भी आपने बचपन में ऐसा देखा हो कि जब हम खेलते रहते थे, पतंग उड़ाते थे, बाहर कंचे खेलते थे, बैट बॉल खेलने निकल जाते थे, तो कितना Energetic फील करते थे। लेकिन वहीं पढ़ाने के लिए बिठा दो पांच मिनट के लिए तो लगता था कि बस यार अब तो नींद आ रही है और उबासी आने लगती थी। क्यों? क्योंकि अगर माइंड में अलर्टनेस है, अगर माइंड खुश है किसी भी काम को करने से, तो ये हमारी पूरी बॉडी को एनर्जी देता है। वो लोग जो कहीं हिमालय में, गुफाओं में कहीं कहीं पर निकल जाते हैं कई महीनों तक, सालों तक तपस्या करने के लिए, जहां वो सिर्फ एक खेचरी मुद्रा लगा करके बैठे रहते हैं, क्योंकि वो अपने दिमाग को इतनी हाई एलिवेटेड स्टेट में रखते हैं जिससे उनकी पूरी बॉडी को बिना कुछ खाए पिए भी एनर्जी मिलती रहती है। तो यानी कि सबसे ज्यादा एनर्जी के लिए रिस्पॉन्सिबल है हमारा माइंड, और माइंड में भी स्ट्रेस का ना होना। तो अगर हम किसी भी तरह से अपने स्ट्रेस लेवल्स को कम कर पाए, ब्रेक डाउन कर पाए, तो आप देखेंगे कि ये भी हमारे Energy Levels को बूस्ट करेंगे। उसके लिए दो तीन पॉइंट्स आपको क्विकली बता देता हूं, वैसे तो इस पर एक सेपरेट वीडियो होना चाहिए, लेकिन फिर भी क्विकली बता देता हूं। सबसे पहली चीज तो आप कोशिश कीजिए कि दिन में ज्यादा से ज्यादा समय आप प्रेजेंट मोमेंट में रहें, माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करें। जैसे आप इस वीडियो को सुन रहे हैं तो सिर्फ वीडियो को ही सुनें, जो ब्रश कर रहे हैं ब्रश ही करें, नहा रहे हैं तो नहाए नहाते ही रहें, क्योंकि उस टाइम पर आप देखेंगे हमारे माइंड में विचार चलते रहते हैं, वो जो चैटर है, बकबक है, वो हमारी सारी एनर्जी को सक कर लेता है, और वो जो बकबक है उसमें से 90% बकबक नेगेटिव होती है जो स्ट्रेस क्रिएट करती है। इसलिए कोशिश कीजिए माइंडफुलनेस प्रैक्टिस कीजिए और प्रेजेंट मोमेंट में रहिए। दूसरा, चेक कीजिए कि आपके आसपास कोई एनर्जी वेम्पायर्स तो नहीं है। एनर्जी वेम्पायर्स का मतलब है वो लोग जैसे वेम्पायर ब्लड सक कर लेता है ना, एनर्जी वेम्पायर्स आपकी एनर्जी चूस लेते हैं। कुछ लोग पैदा ही नेगेटिव हुए होते हैं, वो लोग चाह करके भी कुछ अच्छी बात नहीं कर सकते, तो अपने आप को ऐसे लोगों से दूर कीजिए जो सारा दिन नेगेटिव बात करके आपकी एनर्जी को ड्रेन कर देते हैं। और आप जानते हैं हमारे पास एक एनर्जी का लिमिटेड सा स्टॉक होता है, वो लिमिटेड सा स्टॉक भी ये एनर्जी वेम्पायर्स चूस जाते हैं, और फिर हम कंप्लेंट करते हैं कि भैया हम, हम Energetic फील नहीं कर रहे, आलस आ रहा है, सुस्ती आ रही है, कहां से एनर्जी आएगी, क्योंकि वो तो कोई और सक कर गया है। तो अपने आप को प्रोटेक्ट कीजिए, इन एनर्जी वेम्पायर से ना कहना सीखिए, आप देखेंगे आपके Energy Levels बढ़ने लगेंगे क्योंकि अब वो कहीं और ड्रेन नहीं हो रहे। Last but not the least, और सबसे जरूरी चीज कि अपने वाई को आइडेंटिफाई कीजिए, ढूंढिए कि क्या वो कारण है जो जिंदगी में आपको आगे बढ़ने के लिए कुछ करने की प्रेरणा देता है। अगर वो आपके अंदर से निकल करके आया, आपने ये डिसाइड कर लिया कि क्यों मैं किसी भी काम को करना चाह रहा हूं। जैसे मैंने बोला ना कि किसी को भी काम को अगर हम मोहब्बत से करते हैं, आप जब बचपन में पतंग उड़ा रहे हैं, मस्ती है, मोहब्बत है, मजा है, एंटरटेन हो रहे हैं, तो हम कई बार बहुत सी चीजों को सिर्फ मटेरियलिस्टिक सिस्टम से कनेक्ट कर देते हैं कि इस काम को करके मुझे ये मिलेगा, ये खरीद लूंगा, इतना कुछ आ जाएगा। लेकिन अगर हमने ऐसी किसी चीज पर फोकस किया जो हमारे मन को शांति देता हो, जो मन को रिलैक्सेशन देता हो, तो आप देखेंगे कि एनर्जी दिन भर बनी रहेगी। इसलिए मैं अक्सर लोगों को बोलता हूं कि किसी भी एक हॉबी को अपने दिन का पार्ट जरूर बना के रखिए। वो काम जो आज से आप 10, 15, 20 साल पहले हॉबी के तौर पर करते थे, गाना सुनना, डांस करना, म्यूजिक बजाना, ड्राइव पर निकल जाना, कहीं ना कहीं वो हमने छोड़ दिया है।
उनको अपने दिन का एक पार्ट बनाइए। आप देखेंगे माइंड में एनर्जी बरकरार रहेगी, बनी रहेगी, क्योंकि वो एक 10, 15, 20 मिनट की भी एक्टिविटी आपके पूरे दिन को एनर्जी से भर देगी। और एनर्जी सिर्फ हमको खाने से नहीं मिलती है, बल्कि हमारा दिमाग भी वो एनर्जी हमारी बॉडी के अंदर क्रिएट करता है, उसका सबसे बड़ा सोर्स हो सकता है। ये सब चीज़ें जो कहीं ना कहीं हम छोड़ चुके हैं, जो हमको हैप्पीनेस देती थी, हमारे स्ट्रेस को किल करती थी, बाकी सभी चीज़ें हमें दुनिया के लिए, मटेरियल के लिए या you know bodily pleasure के लिए हम उन सब चीज़ों को कर रहे हैं, लेकिन हमारे इनर सेल्फ को जो फ्यूल चाहिए, जो एनर्जी चाहिए, वो एनर्जी हमारे पास इस भाव से आती है कि मैं अपनी संतुष्टि के लिए, अपने मेंटल सेटिस्फैक्शन के लिए, अपनी रिलैक्सेशन के लिए कोई ना कोई काम जरूर कर रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि आज के बाद, अभी से ही इस वीडियो के बाद आप अपनी उस हॉबी को जरूर उठाएंगे, कलर करना शुरू करेंगे, गाना सुनेंगे, डांस करेंगे या कहीं ड्राइव पर या वॉक पर निकल जाएंगे अपने साथ कुछ अमेजिंग टाइम स्पेंड करने के लिए, जो आपको अमेजिंगली एनर्जी से भर देगा। और ऐसे ही एनर्जी से भरने वाले वीडियोस मैं आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया, पहली बार अगर आप इस चैनल पर आए थे तो बता दूं, मेरा नाम है Anurag Rishi. मैं ऐसे ही पावरफुल अमेजिंग वीडियोस आपके लिए लेकर के आता रहता हूं जो आपकी मेंटल फिजिकल हेल्थ को अमेजिंगली ट्रांसफॉर्म करें और आपको रिजुविनेट करके एक ट्रांसफॉर्मेटिव एक्सपीरियंस दे पाएं। मेरे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो भी बता दिया करो, अच्छा लगता है सुन करके। और हाँ, इस Fytika Vita 365 को चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जरूर चेक कीजिएगा। आपकी जिंदगी खुशियों से भरी हो, यही दुआ करता हूं। I wish you lots and lots of peace, tons of happiness and bundles of success in your life. Be happy, be alive.